Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम पढ़ने वाले हैं आज सत्रह जन सत्रह फरवरी का करंट अफेयर। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का थॉट है, राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार बदलता है। जिसने रातों से जंग जीती सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। तो यदि आप सूर्य बनकर चमकना चाहते हैं तो आपको सूर्य की तपन को सहना पड़ेगा और फिर आगे बढ़ना पड़ेगा। इसी थॉट के साथ शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जापान के सैन्य बलों द्वारा चौथी बार कौन सा संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास होगा? तो भारत और जापान के बीच में सैन्य बलों के मध्य होने वाला है कौन सा एक्सरसाइज? वो है धर्मा गार्जियन। आपने इसका नाम पहले भी सुना होगा, धर्मा गार्जियन जो एक्सरसाइज है ये भारत और जापान के बीच होने वाली है। और कौन-कौन से अभ्यास हैं जो भारत और जापान के बीच होते हैं? तो याद याद रखिएगा, वीर गार्जियन और मालाबार। मालाबार युद्ध अभ्यास भारत और जापान के अलावा अन्य दो देशों के बीच में होता है, जो कौन से हैं? ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। इन चारों के बीच में होता है मालाबार एक्सरसाइज, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की पहली फ्रोजन लेक मैराथन का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो फ्रोजन लेक मतलब क्या है कि फ्रोजन लेक मतलब होता है कि जो जमी हुई लेक है, बर्फ से ढकी हुई लेक है, उसका आयोजन किया जाएगा लद्दाख में पैंगोंग लेक में। बट यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि लास्ट मैराथन क्यों इसका नाम रखा गया है? इसलिए रखा गया है क्योंकि यदि इसी तरीके से क्लाइमेट चेंज होता रहेगा तो फिर तो लेक बचेगी ही नहीं। क्या हो, क्या हो जाएगा, लोग जो लेक है वो पूरी तरीके से विलोपित हो जाएगी। इसीलिए पहली फ्रोज़न लेक मैराथन है, इसे लास्ट लेक मैराथन भी बोला गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है पैंगोंग लेक कहाँ पर स्थित है, तो ये लद्दाख में स्थित है, इसको भी आपको याद रखना है। अभी लद्दाख काफ़ी चर्चा में रहा क्योंकि लद्दाख में पहला जैव विविधता स्थल घोषित किया गया। वो जैव विविधता स्थल कौन सा है ये मैंने आपको पता बताया था कुछ दिन पहले, तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। आपसे सेकंड क्वेश्चन लद्दाख से पूछा जा सकता है कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, तो वो है हेमिस नेशनल पार्क, जो कि वर्तमान में लद्दाख में स्थित है। अब बात एनवायरनमेंट की आई है तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि बायोडाइवर्सिटी डे कब मनाया जाता है, तो जो बायोडाइवर्सिटी डे रहता है ये 22 मई को मनाया जाता है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है और 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। इन्वायरमेंट डे कब मनाया जाता है, तो 5 जून को इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है। भारत में जो टाइगर प्रोटेक्शन का एक्ट है वो 1973 में आया था और 1973 फोर से वो क्या हो गया था, लागू हो गया था। और आपसे पूछा जा सकता है कि जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब का है, तो ये 1986 का एक्ट है, इसको भी याद रखिएगा। जल संरक्षण अधिनियम जो था वो 1974 में आया था। इस तरीके से एनवायरनमेंट से रिलेटेड जितने भी एक्ट हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको उनको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसाद योजना के तहत हाल ही में किसे शामिल किया गया है? तो कर्नाटका में तीन ऐसे स्थान हैं, माँ चंडेश्वरी देवी का मंदिर, पापनाश मंदिर और रेणुका मंदिर, जिसे प्रसाद स्कीम के तहत क्या किया गया है, शामिल किया गया है। अब बात आई है प्रसाद स्कीम की, तो आप बता सकते हैं कि इसे कौन सा जो मंत्रालय है वो गवर्न कर रहा है, तो वो है पर्यटन मंत्रालय। पर्यटन मंत्रालय के द्वारा प्रसाद योजना के तहत जितने भी पुराने धार्मिक स्थान हैं उनको क्या किया जाएगा, उनका रिनोवेशन का काम किया जाएगा और उनको पुनर्जीवित करने का कार्य किया जाएगा। और आपसे एक योजना और पूछ सकते हैं, वो है स्वदेश 2.0 योजना, जिसके तहत क्या किया जाएगा, थीम युक्त पर्यटन का विकास किया जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके स्टैटिक पोर्शन में बताया था, ये देख सकते हैं आप, पैंगोंग लेक है। स्वदेश 2.0 स्कीम है, थीम आधारित पर्यटन का विकास करना। तो प्रसाद योजना और स्वदेश 2.0 स्कीम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tom Tom traffic index report के अकॉर्डिंग दुनिया में सबसे, दुनिया में ड्राइव करने के लिए सबसे दूसरा धीमा शहर कौन सा है? अब पहली बात ये कि ये रिपोर्ट कौन जारी कर रहा है, एक टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स होता है, उसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। इसमें ये बताया गया, बताया गया है कि यदि आप लंदन में ड्राइव करते हैं तो अगर आपको 10 किलोमीटर जाना है तो 10 किलोमीटर जाने में लंदन में लगता है 29 और लंदन में लगता है 36 मिनट, जबकि इंडिया में बेंगलोर जो शहर है वहाँ पर 10 किलोमीटर जाने के लिए आपको लगता है 29 मिनट। तो पूरी दुनिया में सबसे धीमा शहर जो है वो सेकंड रैंक पर आया है बेंगलोर। तो हमसे लंदन तो नहीं लेकिन बेंगलोर पूछा जा सकता है क्योंकि भारत का शहर है और यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में क्या होता है, ट्रैफिक होता है। आप देख सकते हैं ये बेंगलोर के ट्रैफिक की तस्वीर, किस तरीके से वहाँ पर गाड़ियों की लाइन लगी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीआई द्वारा वित्तीय साक्षरता सप्ताह की थीम क्या है? अब आरबीआई के बारे में हमने कल ही डिस्कस किया था कि हिल्टन यंग कमीशन की रिकमेंडेशन पर 1934 के आरबीआई एक्ट के तहत आरबीआई का निर्माण 1 अप्रैल 1935 में मतलब इसकी स्थापना की गई थी। वर्तमान में 25वें नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, जो वर्तमान में गवर्नर हैं। अब आरबीआई अपना फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाता है जो कि 13 से 17 फरवरी तक 2023 में आयोजित हुआ है। इसकी थीम है ग्लोबल गुड फाइनेंशियल बिहेवियर। याद रखिएगा, गुड फाइनेंशियल बिहेवियर आरबीआई ने अपने फाइनेंशियल लिटरेसी वीक की थीम रखी है। और ये कब से फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मना रहा है आरबीआई? 2016 से। इसके तहत क्या किया जाएगा, तो जो भी फाइनेंशियल लिटरेसी से रिलेटेड चीज़ें हैं, जो प्रोग्राम है, जो आरबीआई के तहत जो भी उसके रूल्स हैं, वो सब बताने का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईडेक्स इन्वेस्टर समिट किस उद्देश्य से लॉन्च किया गया है? तो ये डिफेंस के पर्पज से, डिफेंस में इनोवेशन लाने के लिए राजनाथ सिंह जी ने आईडेक्स इन्वेस्टर समिट को, इन्वेस्टर हब को लॉन्च किया है। आप देख सकते हैं ये आरबीआई का वित्तीय साक्षरता समारोह शुरू हुआ। ये राजनाथ सिंह जी हैं, इन्होंने क्या किया है, आईडेक्स हब इनोवेशन की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक सहयोग के लिए किस राज्य के मध्य समझौता हुआ है? तो यहाँ पर थोड़ा याद रखिएगा, सिंगापुर के मध्य, सिंगापुर और उत्तर प्रदेश के बीच में क्या हुआ है, समझौता हुआ है। किस किस क्षेत्र के लिए? आर्थिक सहयोग के लिए। अभी यूपी में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन भी किया गया है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? योगी आदित्यनाथ जी हैं, इनको आप भली भांति जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल जल जन अभियान का शुभारंभ कहाँ पर किया गया? तो जो जल जन अभियान है इसका शुभारंभ राजस्थान शहर में किया गया है। अभी राजस्थान का कुछ दिन पहले बजट भी आया है, तो राजस्थान में जो जल जन अभियान है इसकी शुरुआत की गई है। वर्तमान में जो जल शक्ति है वो कौन है? वो है गजेंद्र सिंह शेखावत जी, उनका नाम भी आपको याद रखना है। और इसका शुभारंभ जो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा किया गया है। वर्तमान में राजस्थान के सीएम कौन है आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। फिर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आदि महोत्सव का आयोजन किस स्थान पर किया गया है? आंसर है दिल्ली। लेकिन इसके पीछे जो जानकारी है वो जानना जरूरी है। जो जनजातीय कलाकार हैं, लगभग एक हज़ार जनजातीय कलाकार इस आदि महोत्सव में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। वर्तमान में जो जनजातीय मंत्री हैं अर्जुन मुंडा जी, उन्होंने बताया कि किस तरीके से आदि महोत्सव में जो जनजातीय लोगों को एक प्रॉपर मार्केट प्रोवाइड कराया जाता है ताकि वो क्या कर सकें, अपनी कला का प्रदर्शन कर सकें। और इसका उद्घाटन वर्तमान में जो पीएम है नरेंद्र मोदी जी द्वारा उद्घाटन किया गया और 16 से लेकर 27 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ पर? नई दिल्ली में। तो आदि महोत्सव याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर अकबर कॉकटेल पुरस्कार से सम्मानित समुद्रशिला उपन्यास के लेखक कौन है? सुभाष चंद्रन। सुभाष चंद्रन जी को समुद्रशिला उपन्यास के लिए ये अवार्ड मिला है। अब बात सुभाष चंद्रन की आई है, लेकिन हमें याद रखना है किसको? सुभाष चंद्र बोस जी को। तो आपको याद होगा कि 23 जनवरी को क्या रहता है? सुभाष चंद्र बोस जी का जन्मदिन रहता है, जिसे किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। अभी जो राजपथ है उसका नाम कर्तव्य पथ कर दिया गया है, ये भी याद रखिएगा। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, फाइलेरिया रोग को समाप्त करने का टारगेट ईयर भारत सरकार ने कौन सा रखा है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। नेक्स्ट, ये देखिए जल जीवन अभियान, जल जन अभियान का शुभारंभ हुआ है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, जो ब्रह्म कुमारी एवं जल शक्ति मंत्रालय के संयुक्त तत्वाधान से इसकी शुरुआत की गई है और ये दिल्ली में शुरू हुआ है आदि महोत्सव का आयोजन। कल का करंट अफेयर रिवाइज करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा हाल ही में नमामि गंगे मिशन की अवधि को कब तक लागू करने की घोषणा की गई है? 2026 द्वारा। इसके लिए 22,500 करोड़ रुपए सैंक्शन किया गया है।
आईसीसी रैंकिंग में one day, T twenty, test तीनों ही फॉर्मेट में कौन सी टीम पहली बार शीर्ष स्थान पर आने वाली है? आंसर होगा भारत। देश का पहला राष्ट्रीय रेल मेट्रो ज्ञान केंद्र की स्थापना की गई है कहाँ पर? नई दिल्ली में। तो इसको भी याद रखिएगा। किस बैंक ने ऑफलाइन डिजिटल भुगतान पायलट परियोजना का शुभारंभ किया है? एचडीएफसी बैंक के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इसके तहत आप ऑफलाइन भी क्या कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। हरबिंगर हरबिंगर के दूसरे संस्करण का आयोजन किसके द्वारा किया गया? आरबीआई के द्वारा किया गया है। और आरबीआई ने अभी क्या है, आज हमने क्या पढ़ा कि फाइनेंशियल लिटरेसी वीक का आयोजन भी आरबीआई द्वारा किया जा रहा है। प्रेसिडेंट कलर जो सम्मान है ये प्राप्त हुआ है 2023 का हरियाणा की पुलिस को। अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस 15 फरवरी को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी क्लोज द केयर गैप. कोयले के अवैध खनन पर रोक लगाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? खनन पहरी ऐप। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का उद्देश्य है सीमावर्ती क्षेत्रों का विकास करना। तो ये कल का करंट अफेयर था। अगर आपको ये करंट अफेयर लग रहा है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है तो प्लीज़ अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है। आप सभी का इतना जो एक मोटिवेशन मिलता है कि नहीं आप अच्छा पढ़ाती हैं तो वो मेरे लिए काफ़ी मायने रखता है। Thank you so much. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।